प्राचिन शास्त्र पुरान से मिलता गर्भ वी ग्यान सुसंसकार जिवात्मा को कैसे करे आहवार अच्छे विचार उत्तम विहार और बानी व्यवहार पती पत्नी मिलकर करे गर्भाधान संसकार दमपत्य चाहे गर्भाधारन कर गर्भाधान मंत्र उचारन महवारी के दश्वे दिन से महवारी के विस्वे दिन तक देव दर्शन और स्नाना दी कुम कुम अक्षत जल और हल दी कुष्प तिलक श्रीफल माला दी करना गर्भ की पूजावी दी इंद्र प्रजापती सरस्वती अगनी देव और विश्णु आदी आशिरवाद देव देशारे स्वस्थ बीजम गर्भ पधारे कोशन पाए शिशु जोगर्भित नव माह तक रहे सुरक्षित हमें ऐसी संतान दोईश्वर बलबूथी आयू हो बहतर कलश दीप का करके स्थापन देवरन नद शुभ दीप जलावन मंगलक चरन सब मिलके गावन आशिश देते सब स्नेही जन गर्भाधान के बाद है माता कहते है सब ग्यानी ग्याता परिचर्या का पालन करके गर्भ शिशू की रक्षा करना पौश्टिक सात्तिक भोजन करना योग प्राणायम कसरत करना वस्त्र अलंकर रत्न धारन ग्रहनक्षत्र अनूरुप करना रुचिकर संगित करो शवन तुम चित्र रंग अच्छे देखो तुम शुद्र हवा मिलती हो जहां पर विहार कर ले माता वहां पर आउशद रसी करन और चलना घात आघात से सदा संभलना सुक्ष्म जीवों से गर्भ की रक्षा सूच समझ के खाना पीना सुद्रज शरीर निर्मल मन हो तन मन अपना सदा प्रसन हो धर्म कथा और प्रेरक गाथा नित्य रदय प्रभु के दर्शन हो प्रथम मासे हो विज सैयोजन गर्भ विकास का प्रारंभ होता शरीर मात का पुष्ट हो जाता आनंद मुख पर छल कह जाता द्वितिय मास पंच तत्व है बनता गर्भ में शिशू की होती है रचना निर्मान क्रिया में वीग है आता शिशू आकारित बनने लगता त्रुतिय मास संसकार प्रिती का पंच पिंड धीरे से खिलता आख कान और हाथ पावसह सुक्ष्म रूप से दिखने लगता शिशूर दैचा तुर्थ में बनता गर्भ जरा साहिलता डुलता माता गर्भ का मिलन है होता गर्भ मात नाभी से जुडता पंच मास से फूसवन किया हो मंत्र उचारन की वीधी हो मात पिता जो कुछ भी बोले गर्भ शिशू प्रतिक्रिया में डोले शष्ट मास योजस हे आता मन बुद्धी का विकास होता पाया कल पह होने लगता शिशू स्वयं सवरने लगता सब्त मास से सिम्मत नयन हो संसकार रिवाजु से संपन हो इश्ट देव से करे प्रार्थना शिशू स्वस्थ वगुन संपन हो अश्ट मास योज आता जाता ठकान में सुस करती माता बोज गर्भ का बढ़ है जाता आराम चाहती है अब माता नव ममास औज सिर हो जाता रक्षा सुत्रह बांधा जाता पूल तहा गर्भ विक्सित होकर प्रसवन मुख पर है आ जाता गर्भाधान की सारी बाते अच्छी तरह समझ मेलाके पर चर्यापा पालन करके स्वस्थ निरोगी शिशु सब पाते प्राच निर्शियों ने खोजा है गर्भ विज्ञान का मूल इस विज्ञान को अनुसरे वो पाए संतति फूल